हेलो वेलकम टू हिंदुस्तान गेमर कैसे हैं आप सभी दोस्तो मैं आज आप लोगों के लिए एक बड़ा पैसेंजर एरो प्लेन लाया हूँ जिसका नाम है A380 एयर बस दोस्तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ तो दोस्तो ये रहा ये है A380 एयर बस देखिए कितना बड़ा पैसेंजर एरो प्लेन है चलिए दिखाता हूँ मैं आप लोगों को जरा गौर से देखिए कितने बड़े बड़े इंजिन्स है टोटल चार इंजिन्स लगे हुए हैं कितने बड़े इसके पंक हैं देखिए द कितना बड़ा जहाज है ये ये आसमान में कैसे उड़ पाता है आज मैं इसे उड़ाने वाला हूँ दोस्तो मज़ा आ जाएगा देखिए क्या साइज है इस प्लेन की ये सबसे बड़ा प्लेन है जी टिये 5 में चलिए अब मैं इसे जल्दी से उड़ाता हूँ मुझे से अ जल्दी जाता हूँ मुझे इसे देखकर डर लग रहा है मैं इसे कैसे उड़ाऊंगा प्लेन चालू हो गई है देखिए कितनी बड़ी प्लेन है अब मैं इसे अंदर से दिखाता हूँ ये देखिए कॉक्पिट व्यू देखिए कितने सारे कंट्रोल्स हैं पता नहीं कैसे उड़ाऊंगा मैं इसे पर उड़ाना तो पड़ेगा और यहाँ उपर बैटरी कंट्रोल से क्या सांधार प्लेन है यार देखिए और यहाँ पर देखिए मेरे हाथ में कंट्रोल है मैं इसे आगे पीछे दाएं और पाएं कर सकता हूँ हेहे जब पर दस्त है तो चलिये दोस्तों तेरकिस बात की अब हम इस प्लेन को रण्वे पर लेते हैं और एक सांधार टेक आफ करेंगे चलो हम बिलकुल सामने वाले रण्वे से जाएंगे क्योंकि क्योंकि दूसरे रण्वे पे दूसरे प्लेंस आते हैं जो हमसे टक्रा सकते हैं रनवे पर बिल्कुल सीधे करता हूँ मैं प्लेन ये आ गए हम रनवे पे अब यहीं पर रोखता हूँ मैं प्लेन तयार हो जाएए दोस्तों एक सांदार टेक आफ के लिए चलिए चलते हैं स्पीड में चलाता हूँ प्लेन और एक सांदार टेक आफ होगा मैं टेक आफ करने वाला हूँ दोस्तों ये देखो सामने से प्लेन उठ रही है हम जा रहे हैं आसमान की और क्या बात है इतनी बड़ी प्लेन अब आसमान में उड़ने जा रही है इस प्लेन को देखकर ही मज़ा आ रहा है पर मैं इस प्लेन को लेकर जाओ कहा एक काम करते हैं दोस्तों हम इस प्लेन को लेंड करवाते हैं ट्रवर के एरपोर्ट पर चलिए चलते हैं ट्रवर के एरपोर्ट पर मैं जी टिये फाइब सिटी छोड़ने वाला हूँ ये देखिए कॉक्पिट का नजारा सब बढ़िया चल रहा है देखिए समुन्दर के उपर लगता है कोई प्लेन जा रहा है कौन सा प्लेन ये तो एक और A380 प्लेन है क्या बात है हम पहाडों के उपर से जाने वाले है ट्रवर की एयरपोर्ट जाएंगे मज़ा आ जाएगा पर ट्रवर का एयरपोर्ट तो छोटा सा है पता नहीं हमारा A380 वहाँ लैंड होगा या नहीं पर हमें लैंड तो करना ही होगा चलिए देखते हैं जो भी होगा देखा जाएगा बस सामने वाले पहाड को पार करते ही ट्रवर का एयरपोर्ट आ जाएगा देखिए क्या सांदार प्लेन है बिलकुल पहाड के उपर से जा रहे हैं इतनी बड़ी पैसेंजर एयरो प्लेन को पहली बार चला रहा हूँ मैं जी टीए फाइब पर मज़ा आ रहा है कहां है ये ट्रवर का एयरपोर्ट ताइम ओडना होगा मुझे बस हम ट्रवर के एयरपोर्ट आने वाले हैं बिलकुल सीधे हैं देखते हैं ट्रवर के एयरपोर्ट में इतनी बड़ी प्लेन उतर पाती है की नही बिलकुल सामने हैं ट्रवर का एयरपोर्ट ट्रवर मैं आ रहा हूँ तुम्हारे एयरपोर्ट में देखते हैं हमारा ये A380 तुम्हारे इस चोटे से एयरपोर्ट में लैंड कर पाता है या रही बिलकुल सामने रनवे दिख रहा है मुझे बस अब मुझे लैंडिंग के तयारी करनी होगी और एक सांदार लैंडिंग करना होगा मुझे ट्रवर के एरपोर्ट के रनवे पर काफी पत्थरे हैं मुझे संभाल कर लैंड करना होगा अगर ये प्लेम पत्थर से टकरा गया तो चूर चूर हो जाएगा अब हम रन्वे को छूने वाले हैं और थोड़ा नीचे बिलकुल संभल कर और नीचे और नीचे और ये छू गए हम रन्वे को क्या बात है एक सांदार लेंडिंग तो दोस्तों हम ट्रवर के एरपोर्ट पे अच्छे से लैंड कर गए हैं चलो अब आगे से मोड़ता हूँ मैं इस भारी भर कम प्लेन को मुझे मोड़ना होगा आगे रन्वे खतम पीछे से जाना होगा मुझे आगे बिलकुल संभाल कर जाना होगा चारो तरफ पत्थर है च और पीछे और भी पीछे जाओ और पीछे चलो अब मैं आगे जाता हूँ अब मुझे यहां से फिर टेक आफ करना होगा हम अब कहीं और जाने वाले हैं बिलकुल सीधे सामने काफी पत्थरे हैं मुझे सुंभाल कर टेक आफ करना होगा चलिए दोस्तों टेक आफ के लिए तयार हो जाएए आगे बढ़ता हूँ बिलकुल संभाल कर मुझे टेक आफ करना होगा सामने एक बड़ा पत्थर है उससे पहले मुझे टेक आफ करना होगा यह हो गया लिफ्ट आफ क्या बात है हम जा रहे हैं आसमान की और लैंडिंग दोस्तों अब हम कहां जाएं एक काम करते हैं अब हम चलते हैं हमारे नए एयरपोर्ट प्रोकोपीयो पर प्रोकोपीयो एयरपोर्ट हमेशा पानी से भरा हुआ होता है वहां लैंडिंग करने में काफी दिक्कते होती है चलो देखते हैं हमारा एयरबस A380 क्या कर पाता है देखो क्या सांदार एरोप्लेन है, पहाडों के बीच से जाएंगे, प्रोकोपियो एरपोर्ट जाना है, क्या नजारा है यार देखो, हे प्रोकोपियो एरपोर्ट हम आ रहे हैं, और भी उचाई पर जाएंगे, दोस्तों कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, प्रोकोपियो एरपोर्ट आने वाला है, हम पहुचने वाले हैं प्रोकोपियो एरपोर्ट पर, नीचे करता हूँ प्लेन, अब सामने से मुझे दाएं मोड़ना है, और भी नीचे करना है मुझे, कहां है ये प्रोकोपियो एरपोर्ट, यहीं कहीं था, पानी से भरा हुआ होता है, कहां है ये एरपोर्ट, कहां है, कहां है, दिखाई नहीं दे रहा एरपोर्ट, लगता है वो रहा, है ये क्या, चारू तरफ पानी ही पानी, मुझे रन्वे नहीं दिख रहा, अब मैं कैसे लैंड करूँ, वो देखो दोस्तो, एरो प्लेंस मुझे पानी के ऊपर दिख रहे हैं, और कोई भी रन्वे नहीं है, मैं लैंड करूँगा कैसे, समझ नहीं आ रहा मुझे, कहां है रन्वे, अब मैं क्या पानी में उतर जाओ, ये रहा रन्वे दिख गया मुझे, चल्दी से क्लियर हो ज अभी, अभी मैं टपक जाता एरो प्लें के साथ, बच गया, यहीं पर रोखता हूँ, तो दोस्तो, हम प्रोकोपियो एरपोर्ट पर एक सांदार लैंडिंग कर चुके हैं, तो चलिए, अब हमें जाना चाहिए वापस, चलिए चलते हैं दोस्तो, हमारे चीटिये 5 के में ए और पीछे जाता हूँ, बस हो गया, चलो दोस्तो, टेक आफ की तैयारी करते हैं, तैयार हो जाईए दोस्तो, हम टेक आफ के लिए आगे बढ़ रहे हैं, कुरसी की बेटी बांध लीजिए, हम आगे बढ़ रहे हैं, आसमान की और, स्पीड में चलाता हूँ प्लेन, और य आसमान की और बढ़ चले हम, लेंडिंग गियर अंदर कर लेता हूँ, चलो बिलकुल मुझे यहीं से तीखा मोड़ना होगा, हमें अब जाना है, हमारे जीटिये 5 के सबसे बड़े एरपोर्ट, आज मुझे इस प्लेन को चला कर काफी मज़ा आया, पहाडों के उपर से जा जाना है, देखो क्या सांदार प्लेन है, हम जीटिये 5 सिटी में जाने वाले हैं, जरा आप लोगों को कॉक्पिट व्यू दिखा देता हूँ, ये देखिए दोस्तों, सभी कंट्रोल्स अच्छे से काम कर रहे हैं, क्या सांदार कॉक्पिट है, मज़ा आ गया, देखिए न जारा, काफी सांदार नजारा है, हम पहुचने वाले हैं, जीटिये 5 सिटी पर, दोस्तों, हम जीटिये 5 के मेन एरपोर्ट के रनवे पर उतरने वाले हैं, कुरसी की पेटी बांध लीजिए, बिलकुल सामने है रनवे, बस थोड़ा और पास जाओंगा, और रनवे पर उतर जाओंगा, रनवे बिलकुल नजदीक है, और नीचे करता हूँ प्लेन, और न बात है, हम पहुँच चुके हैं जीटिये 5 के मेन एरपोर्ट में, अब मैं इस प्लेन को जाकर लगा देता हूँ, बिलकुल एरपोर्ट के सामने, यहां से लैफ्ट मोड़ता हूँ, बिलकुल सीधे जाओंगा, मुझे संभाल कर जाना होगा, अगर कहीं टक्रा गया, तो यह प्लेन फूट जाएगा, अब आगे से लैफ्ट मोड़ता हूँ, जहीं से लैफ्ट मोड़ता हूँ, चलो, अब मुझे प्लेन को बिलकुल सीधे लेकर जाना है, यहां पर बिलकुल धीरे चलाना होगा, बिलकुल संभाल कर जाना होगा, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यह भी बच गया, चलो, सब ठीक है, अब हम आगे बढ़ सकते हैं, बिलकुल सीधे जाता हूँ, और भी आगे, वो रहा पैसेंजर्स के आने का रास्ता, वहीं जाकर लगाता हूँ, एरो प्लेन, बिलकु सीधे, और आगे जाता हूँ, और थोड़ा, बस हम पहुचने ही वाले हैं, और भी आगे, और भी जा सकते हैं हम, बस हो गया, यही पर रोपता हूँ, अब मैं बाहर निकल जाता हूँ, चलो चलते हैं, दोस्तों, मैं सही सलामत हमारे Airbus A380 को लेकर आया, इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, मिलते हैं दोस्तों, आप सभी से अगले वीडियो में, क्रिफीए में दोसी में दोसायता ही, झालाया भी से अग known!